कानपुर के नौबस्ता थाना चेतर के अर्राबिंगवा इलाके में आज सोबा उस वक्त हड़कंब मच गया जब रोज की तरह आज भी अनन्थायर सेकेंडरी स्कूल में बच्चे सुबा पढ़ाई करने पहुचे मगर स्कूल का गेट बंत मिला और स्कूल के प्रबंदक अनुज मिश्रा का सफ स्कूल के बीतर जाली से फंदे से लटकता हुआ मिला जिसको देखते ही इलाके में अफरा तफरी मच गई जिसके बाद इलाकाई लोगों ने घटना की जानकारी डौबस्ता पुलिस को दी मौके पर पुलिस ने सफ को नीचे उतार लिया और खटना की जाच में जुट गई वही में तक के भाई अंकित ने बताया कि उनके बड़े भाई अनुश की पत्मी की पिछले तीन मैने पहले बिमारी के चलते मौत हो गई थी जिसके बाद से ही अनुश काफी परिशान चल रहा था उनकी अभी एक बेटी भी है जो महें चे मां की है और सरीर से दिव्यांग भी है कि अब दो माहिने फ़ले वी उत्व होगी है तो हम लोग ठहें कि क्या है अब जो होगे होगे संझाय है बहुत माने ना ऐसा कोई नहीं तर पुछ कोई बात नहीं कि सुभयां को उम से बार दूए तो बोले इंके सास्वाल में का आज तेर भी है तो हमने का चलो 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 नहीं आप जाओ अब बच्चों के पेपर रहे है तो हमें नहीं करेंगे स्कान होगा लॉस होगा मैं तो यह बोले हम यहीं पर आए बस उसके बाद में सुभा एक दम ठोर में जाए तो स्मुसाइड गलिया कहां पर किया यह यहीं पर च्छत से जाल से जाल में सारी प्रां जो डला मूं